किसान भाइयों नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में आखिरी स्प्रे कब और कौन सी दवाओं का करना चाहिए। इस विषय पर इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करेंगे। अगर आपकी सोयाबीन फसल अंतिम चरण में चल रही है, यानी कि तृतीयक अवस्था में, अगर आपकी फसल में दाना भराव का समय चल रहा है तो इस समय पर आपको आखिरी स्प्रे करने की आवश्यकता होती है। और वो स्प्रे आपको क्यों करना चाहिए इसके बारे में भी आगे वीडियो में हम डिटेल से बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमें फॉलो ज़रूर कीजिए। साथ ही अधिक से अधिक किसान भाइयों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी किसान भाई इस जानकारी से फ़ायदा उठा सकें। बात करें अगर सोयाबीन के बारे में तो इस समय पर अधिकतर क्षेत्रों में सोयाबीन फसल में दाना भराव का समय चल रहा है। कुछ वैरायटियाँ ऐसी हैं जो ज़्यादा लंबे समय में पककर तैयार होती है तो उस वैरायटियों में जो है फलियाँ आ रही है, लेकिन जो कम समय में पकने वाली वैरायटियाँ हैं उन वैरायटियों में इस समय पर दाना भराव का समय चल रहा है। ऐसे में आपको यहाँ पर आखिरी स्प्रे करने की आवश्यकता है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि आखिरी स्प्रे हमें क्यों करना चाहिए। देखिए किसान भाइयों, आमतौर पर सोयाबीन की फसल में दाना भराव के समय कुछ ऐसी इल्लियों का अटैक होता है जो फलियों के अंदर जाकर दाने को खाना शुरू कर देती हैं, और अगर फली के अंदर इल्ली लग चुकी है और वह दाने को नुकसान पहुंचा रही है तो ऐसी बहुत सारी इल्लियां होती है जो अलग-अलग खेत में अलग-अलग टापू पर जो है पौधों को नुकसान पहुंचाती है, फलियों के दाने को खाती रहती है। तो इसके लिए हमें एक बढ़िया सिस्टमेटिक दवा का उपयोग करना पड़ता है। साथ ही दाना भराव के समय आपने देखा होगा कि अगर एक दो दिन से बारिश आ जाती है तो फलियों पर फंगस जैसी हमें कुछ पाउडर दिखाई देता है और उसकी वजह से फलियां ऑटोमेटिक गलकर पौधे से नीचे गिर जाती हैं। अब इसके लिए आपको आखिरी स्प्रे करना पड़ेगा जिसमें एक कीटनाशक और एक फंगिसाइड आपको लेना है। कीटनाशक की बात करें तो किसान भाइयों, आपको कीटनाशक के रूप में कोराजन का उपयोग करना चाहिए। इसके अंदर क्लोरेंट्रानिलिप्रोल टेक्निकल पाया जाता है जो कि काफ़ी अच्छा टेक्निकल होता है और बहुत सारे किसान भाई इसके बारे में जानते भी हैं, इसका उपयोग करते भी हैं। तो आप कोराजन का उपयोग लगभग 80 एम एल प्रति एकड़ की दर से सोयाबीन फसल में कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप 8 एम एल पर टंकी डोज भी रखते हैं तो आखिरी चरण में फसल को इतना ज़्यादा झटका नहीं लगता है। तो आप 8 एम एल प्रति टंकी की दर से यानी 80 एम एल प्रति एकड़ की दर से कोराजन का उपयोग कर सकते हैं। साथ ही फंगिसाइड की बात करें तो फंगिसाइड के रूप में आप स्वाधीन फंगिसाइड, जो सुमिटोमो का स्वाधीन फंगिसाइड आता है, उसका उपयोग लगभग 400 ग्राम प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। इससे आपकी फसल में लगने वाली सभी इल्लियाँ, चाहे वह फली के अंदर हो या बाहर हो, पौधे के नीचे हो या फिर पत्तियों के ऊपर हो, और सभी प्रकार की फंगस सब कीट फंगस खत्म हो जाएंगे। इनके साथ में आप N P K zero zero पचास ज़रूर ले लीजिए। N P K zero zero पचास के अंदर पचास परसेंट पोटास पाया जाता है और पोटास दाना भराव के समय दाने को बड़ा बनाने के लिए और फलियों में एक समान दाना बनने के लिए काफ़ी बड़ी भूमिका निभाता है। तो आप एक kilogram N P K zero zero पचास भी इनके साथ में ज़रूर ले लीजिए और आखिरी स्प्रे के रूप में आप इनका स्प्रे कर दीजिए। आपने किसान भाइयों पहले अगर इनका स्प्रे कर दिया है और आपकी फसल में कोई कीट फंगस नहीं लग रही है तो आप इनका स्प्रे ना करें। अगर आपकी फसल में किसी इल्ली या फंगस का अटैक हो रहा है दाना भराव के समय तो फिर आपको इनका स्प्रे करना है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमें फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।